हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Monty Jan Seva Kendra में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे DSSSB MTS के वैकेंसी के अप्लाई ऑनलाइन प्रोसेस के बारे में। आपको मैं बता दूं, डीएसएसबी में फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं एमटीएस के, जो कि हाई स्कूल से आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ओनली हाई स्कूल से। अभी तक आपने चैनल को जो है सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि एजुकेशन से रिगार्डिंग वीडियो आपको मिलती रहती है इस चैनल पर। तो बस अपना प्यार बनाए रखें और चलते हैं, फिर आपको बताते हैं एसएससी एमटीएस के, ओ सॉरी डीएसएसबी के एमटीएस के फॉर्म के प्रोसेस के बारे में। सबसे पहले सरकारी रिजल्ट की वेबसाइट पर आना है, सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर आने के बाद यहाँ पर नीचे आना है, लास्ट जॉब्स का ऑप्शन मिलता है आपको, और इसी के नीचे आपको मिलेगा DSSSB MTS post online form 2024। आप इस तरह से ओपन हो जाओगे। अगर आप जनरल ओबीसी वाले हैं तो सौ रुपये फीस है, अगर आप एससी एसटी वाले हैं जीरो बैलेंस है, फीमेल के लिए भी जीरो बैलेंस है। तो दोस्तों इस पर आपको आना है MTS testing staff MTS, तो आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आप इस वाले पेज पर आ जाओगे। अगर आप जनरल ओबीसी डॉलर्स कैंडिडेट है सौ रुपये फीस है, अगर आप एससी एसटी वाले हैं जीरो बैलेंस है, फीमेल के लिए जीरो बैलेंस है। आठ तारीख से फॉर्म भर सकते हैं, आठ फरवरी 2024 और आठ मार्च 2024 तक आप फॉर्म को भर पाएंगे। लास्ट डेट रखी गई है। अट्ठारह साल से लेकर पच्चीस साल दी हुई है, बाकी बाकी आपकी पोस्ट वाइज यहाँ पे वैकेंसी दी हुई है। एज काउंटिंग जो की जाएगी आठ तीन दो हज़ार चौबीस से की जाएगी। जो टोटल पोस्ट यहाँ पे रखी गई है वो पाँच सौ सड़सठ आपकी यहाँ पे रखी गई है। जनरल की दो सौ तिरपन है, ओबीसी की एक सौ तिरासी है, ईडब्ल्यूएस की साठ है, एससी की इकतीस है, एसटी की चालीस है। तो इस तरह से कुछ वैकेंसी दी हुई है। पोस्ट कोड आपका आठ सौ बारह डैक्स चौबीस आपकी रखी गई है। पाँच सौ सड़सठ वैकेंसी आपकी निकाली गई है, जिसकी हाई स्कूल से फॉर्म को भर पाएंगे। मल्टीटास्किंग स्टाफ की नीचे आना है, अप्लाई ऑनलाइन के सामने क्लिक करा, आप इस पर क्लिक कर देंगे। आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको मिलेगा दोस्तों। अगर आप पहली बार यूजर कर रहे, पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा click here for new registration, आप इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पहले नाम डालना पड़ेगा, फिर दोबारा से नाम डालना है, अपना डेट ऑफ बर्थ डालना पड़ेगा स्कूल का जो भी है, दोबारा से डेट ऑफ बर्थ डालना है। फिर आपको हाई स्कूल का रोल नंबर डालना पड़ेगा। अगर आपका जीरो ले रहा है तो जीरो लगा दीजिए, अगर आपका जीरो नहीं ले रहा है तो जीरो हटा के आप अपना रोल नंबर डालेंगे। दोबारा से रोल नंबर डालिए, डेट ऑफ पासिंग डालिए, दोबारा से डेट ऑफ पासिंग, जेंडर आप सेलेक्ट करिए, दोबारा से जेंडर सेलेक्ट करिए। फिर आपके पिताजी का नाम, दोबारा से पिताजी का नाम, माताजी का नाम डालिए दो बार। फिर आपको शादीशुदा है तो अपने जीवन साथी का नाम डालिए, दोबारा से जीवन साथी का नाम डालिए, मोबाइल नंबर डालिए, दोबारा से मोबाइल नंबर डालिए।
ईमेल आईडी डालिए और दोबारा से ईमेल आईडी डालिए और गेट ओटीपी पे क्लिक कीजिए। आपके register mobile number and email ID पर ओटीपी आएगा। ओटीपी आप दोनों को डालेंगे, उसके बाद वेरीफाई करेंगे और उसके बाद नीचे आएगा आपको आधार नंबर डालना पड़ेगा। यहाँ पे दोबारा से आधार नंबर, जो आधार कार्ड में आपका नाम है वो डालिए, दोबारा से डालिए। एक पासवर्ड आपको बनाना है जो कि कैपिटल का नाम आपको बड़ा अक्षर रखना है, बाकी स्मॉल एट द रेट और उसके बाद कोई भी नंबर आप रख सकते हैं। दोबारा से पासवर्ड उससे कोई बनाना है। उसके बाद यहाँ पे टिक करना है, यहाँ पे टिक करना है और सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। जब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों, अब, अब आपको करना क्या है, आपको जो है फिर से बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक है टू साइन अप, आप इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है और यहाँ पे रोल नंबर और उसके बाद डेट ऑफ पासिंग आपको डालना पड़ेगा और पासवर्ड जो बनाया था वो डालना है। उसके बाद ये कैप्चर आपको मिलता है, कैप्चर आप डालिए और उसके बाद आपको यहाँ पे साइन अप पे क्लिक कर देंगे आप दोस्तों। दोस्तों आप लॉगिन हो जाओगे अपने पोर्टल में। यहाँ पे देख सकते हैं आपका कुछ डैशबोर्ड इस तरह का दिखाई देगा। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको अप्लाई फॉर न्यू एप्लीकेशन, आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो भी पोस्ट आपकी निकाली गई है DSSSB में वो सारी पोस्ट आपको यहाँ पर दिख जाएगी मिलने के लिए। अब आपको नीचे आना है, सबसे नीचे आना है एक आठ सौ बारह डैश चौबीस, आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके मल्टीटास्किंग स्टाफ MTS, आप इसके सामने देख सकते हैं आठ दो दो हज़ार चौबीस से लेके आठ तीन दो हज़ार चौबीस तक फॉर्म भर सकते हैं। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अप्लाई नाउ का ऑप्शन मिलता है, आप अप्लाई नाउ पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों अप्लाई नाउ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको एड्रेस डालना है, पिन कोड डालना है। अगर आपका एड्रेस दोनों एक है तो आप दोनों में एक से एड्रेस डाल के यहाँ पे टिक कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप जनरल से जनरल को छोड़कर बाकी और भी कार्ड से फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो जाति प्रमाण पत्र की आपको जरूरत पड़ेगी। अगर आप जनरल से फॉर्म को भर रहे हैं तो जाति प्रमाण पत्र की जरूरत नहीं है। अगर आप जनरल को छोड़कर बाकी और कास्ट से फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो आपको जो है जाति प्रमाण पत्र की जरूरत पड़ेगी। यहाँ पर आप अपनी जाति सेलेक्ट करिए, कास्ट सर्टिफिकेट का नंबर डालना है। उसके बाद उसका डेट ऑफ इशू कब जारी हुआ है जाति, उसके बाद आपका स्टेट कौन सा है वो डालिए। उसके बाद तहसीलदार यहाँ पर डालेंगे क्योंकि तहसीलदार ही जारी करता है जाति को। जो जो भी बाकी जो आपके प्रमाण पत्र में लिख रहा होगा जिसने भी जारी किया है उसका नाम आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद नीचे टिक करना है आपको यहाँ पे। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों फोटो सिग्नेचर के लिए बोला जाएगा तो फोटो सिग्नेचर और थंब इम्प्रेशन लेफ्ट और राइट आपको थंब इम्प्रेशन लगाना है। यहाँ पे साइज आपका दिया हुआ है 110 पिक्सल गुना 140 पिक्सल, 110 140 ये दोनों थंब एक से लगाने हैं। फिर आपका सिग्नेचर की बात करें तो 140 पिक्सल गुना 110 पिक्सल आपका दिया हुआ है। और यहाँ पे फ़ोटो की बात करें तो आपका 480 गुना छः सौ बहत्तर पिक्सल आपका दे रखा है। तो ये जो साइज़ आपको बनाना है वो आपका पेंट में जाके आप बना सकते हैं। तो अभी मैं ये फ़ोटो सिग्नेचर वगैरह अपलोड कर लेता हूँ। उसके बाद आपको अपलोड होने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपके सामने सारी वैकेंसी यहाँ पे दिख जाएगी। अब देख सकते हैं जिस जिस पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना है यहाँ पे आपको टिक करते जाना है। ठीक है दोस्तों, जो जो आपको पोस्ट करनी है। अगर आप एक पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप एक पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आपकी इच्छा है, आपकी मर्जी है। आपकी एज यहाँ पे दी हुई है। अगर आपकी एज जो भी आपकी एज है उसके अकॉर्डिंग अगर आप फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो सारी पोस्ट आप फिल कर पाएंगे। अगर बाकी आप पोस्ट को देख के अपनी एज हो डेट ऑफ बर्थ आपको देख के यहाँ पे एक ही पोस्ट को सेलेक्ट करके आगे बढ़ जाना है। बाकी आप देख लेना जिस पोस्ट के लिए भी जितनी भी पोस्ट आपको बननी है इन पर सब पे टिक कर देना है। और टिक करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आप। उसके बाद नेक्स्ट पेज आएगा दोस्तों आपका यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं select department to fill qualification. तो जिस पोस्ट के लिए भी आपने सेलेक्ट किया है यहाँ पे आपकी सारी पोस्ट आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पे मैट्रिक क्वालिफिकेशन आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप सेलेक्ट करिए दसवीं। उसके बाद डिसिप्लिन में आप यहाँ पे टेंथ सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपकी परसेंटेज क्या है वो डालेंगे। उसके बाद आपका स्टेट, उसके बाद आपका बोर्ड का नाम आएगा। अगर आपको बोर्ड का नाम नहीं मिल रहा है तो अदर आप सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद बोर्ड का नाम आप फिल करेंगे यहाँ पे जिस हाई स्कूल से आपने बोर्ड पास किया, मतलब हाई स्कूल इन। उसके बाद डेट ऑफ पासिंग आपकी क्या है वो आप यहाँ पे फिल करेंगे, महीना नहीं ईयर। उसके बाद आपको इंसर्ट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद do you have want final save, आप इस पर क्लिक कर देंगे, आपका डाटा सेव हो जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपका प्रिंट का प्रीव्यू आ जाएगा। एक बार आप फॉर्म को चेक कर लेंगे। अगर आपको लगता है कोई गलती है तो आप यहाँ पे एडिट पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक करके अपनी पर्सनल डिटेल्स ऐड कर सकते हैं। अगर आपको फोटो सिग्नेचर में ऐड करना है तो यहाँ से क्लिक करेंगे। अगर आपको क्वालिफिकेशन में कोई प्रॉब्लम लगती है तो आप यहाँ से प्रॉब्लम को सुधार कर रहे। अगर आपको लगता है सब कुछ ठीक है तो नीचे आना है, सबमिट एंड फाइनल एप्लीकेशन पर आप क्लिक करेंगे, फॉर्म आपका सबमिट हो जाएगा, एप्लीकेशन नंबर आपको मिल जाएगा, ओके करेंगे। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रिंट एप्लीकेशन, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जितनी भी आपने फॉर्म भरे हुए हैं सारे यहाँ पे दिखा दी जाएंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं सबसे नीचे आपको मिल रहा है multitasking staff MTS post code आठ सौ बारह डैश चौबीस, आप इस पर क्लिक करेंगे और प्रिंट एप्लीकेशन पर आप क्लिक करेंगे, आपके सामने जो है आपका प्रिंट आउट यहाँ पे पीडीएफ के पीडीएफ की तरह डाउनलोड हो जाएगा। अगर आपके पास प्रिंटर है तो साथ, साथ के साथ प्रिंट निकलवा सकते हैं। अगर आप प्रिंटर नहीं है आपके पास तो आप बाद में भी अपना प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप SSC sorry DSSSB MTS का फॉर्म अप्लाई एंड ऑनलाइन कर सकते हैं। प्रोसेस मैंने बता दिया है, बाकी कुछ रह गया है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। तो वंदे मातरम दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद सभी का वीडियो देखने के लिए।